Hello everyone, welcome to my channel learn with Fayeja. आज हम एक ऐसी हेल्थ प्रॉब्लम और उसके सोल्यूशन के बारे में बात करेंगे जिसमें आप यहाँ पे देख रहे हैं कि एडीओ में सूजन आ जाती है और आप गलत साइज़ वाली चप्पल पहनते हो तो चप्पल गलत साइज़ की पहनने से भी आपको एड़ी में पेन हो सकता है और एड़ी के निचले हिस्से में यानी कि यहाँ पे आपको दर्द रहता है या फिर एड़ी में दर्द और जलन महसूस होना। तो ये जो सारी हेल्थ प्रॉब्लम है उसे हम heel pain कहते हैं, जिसको एड़ी में दर्द होना कह भी सकते हैं। तो ये जो सभी सिम्टम्स हैं वो इंडिकेट करते हैं कि आपको heel pain हो सकता है। तो चलिए सीखते हैं आज के VIDEO LECTURE में कि एड़ी के दर्द को ठीक कैसे करें। तो आज हम क्या-क्या सीखने वाले हैं। अगर किसी को heel pain है तो उसका इलाज कैसे होगा। सबसे पहले इंट्रोडक्शन से बात करेंगे, then किस कारण से एड़ी का पेन होता है, उसके लक्षण क्या है, डायग्नोसिस क्या करवा सकते हैं और ट्रीटमेंट ऑप्शंस क्या-क्या अवेलेबल है। तो इसको बारे में आज का हमारा VIDEO LECTURE रहेगा। तो चलिए समझते हैं अब इस बीमारी के बारे में कि heel pain कब होता है। तो heel pain किसे कहते हैं? तो, अ, heel pain एक मेडिकल कंडीशन है जिसमें आपको एड़ी के एरिया में पेन फील होता है, यानी कि यहाँ पे इस इमेज में आप गौर से देखें इस तरीके से आपको पेन हो सकता है और चलने में या फिर दौड़ने में आपको डिफिकल्टीज आ सकती है जो डायरेक्टली हमारे हील बॉन्ड्स पे अफेक्ट करता है। तो ये एक पेनफुल स्थिति रहती है जिससे कि आपकी जो डेली रूटीन लाइफ है उसमें ट्रबल्स आ सकती है और परेशानी आ सकती है। वीडियो के बीच में मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हमारी एक न्यू लॉन्च प्रिंटेड बुक है, तो इसका नाम है डिजीज एंड ट्रीटमेंट। तो अगर, अ, कोई डिजीज़ है तो उसके कॉजेस, सिम्टम्स, डायग्नोसिस, ट्रीटमेंट, तो ये जो सारे आप चैप्टर्स हैं वो हमने कवर किए हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से आपको हमारी जो प्रिंटेड बुक है वो अवेलेबल रहेगी। तो इसके लिए आपको मुझे व्हाट्सएप के थ्रू कांटेक्ट करना होगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, तो व्हाट्सएप के थ्रू आप मुझे कांटेक्ट करके अपनी जो बुक है वो ऑर्डर करवा सकते हो। नाउ अब उसके कॉजेस के बारे में समझे कि इसके कॉजेस क्या है, किस कारण से एड़ी में दर्द रह सकता है। सबसे पहले यहाँ पे है इंजरी। अगर आपको एड़ी में इंजरी हुई है, पैर में चोट लगी है तो उसके कारण हो सकता है, या फिर आपका पैर में मोच आ गई है, ट्विस्ट हो गया है या फिर फॉल हो गया है और, अ, फ्रैक्चर रहा हुआ है। उसके बाद हील के एरिया में प्रेशर आ जाना, देन प्लांटर फेसिसाइटिस, यानी कि ये जो आप देख रहे हैं हील बोन, अब ये जो हील बोन है वो पैर के अंगूठे से अटैच है, तो यहाँ का ये जो बोन है वो फ्लैट है, तो उसके कारण भी आपको heel pain हो सकता है। देन हील बर्साइटिस, वहाँ पे प्रेशर आ जाना, टर्सल टनल सिंड्रोम और इन्फ्लेमेटरी जॉइंट डिजीजेस, अगर आपको जॉइंट का प्रॉब्लम है, जॉइंट डिजीजेस है, रूमेटॉइड आर्थराइटिस है, पेरिफेरल न्यूरोपैथी यानी कि नर्व पेन है आपको, पेजेट्स डिजीज ऑफ बोन, यानी कि यहाँ पे आप देखिए कि ये जो लेग्स है वो नॉर्मल है। अगर पेजेट डिजीज में क्या होगा कि यहाँ का ये जो बोन है वो बैंड हो चुका है, तो इसके कारण भी आपको हील में पेन हो सकता है। नाउ ऑस्टियोमाइलिटिस, बोन में इन्फेक्शन होना और बोन का कैंसर रहना, तो ये जो सारे कारण हैं उस कारण से आपको हील में पेन रह सकता है, एड़ी में दर्द रह सकता है। नाउ वीडियो के बीच में मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हमारा एक नया कोर्स है बीमारियों और उनके उपचार के बारे में, जो कि आप इसी चैनल पे सीखते हैं। जैसे कि अगर कोई बीमारी है तो उसके कारण, लक्षण, निदान, उपचार, इलाज एंड दवाइयाँ, तो ये जो सारे चैप्टर्स है वो वन बाय वन हम इस चैनल पर कवर करते हैं। तो अगर आपको हमारे साथ ऐसे ही स्टडी करना अच्छा लगता है तो आप हमारा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। कोर्स ज्वाइन करने के लिए व्हाट्सएप के थ्रू भी आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन है, तो अगर आप एंड्रॉयड यूज़र है तो गूगल प्ले से, या फिर आईओएस यूज़ कर रहे हैं तो एप्पल ऐप स्टोर से हमारी जो एप्लीकेशन है वो डाउनलोड करके अपना जो कोर्स है वो ले सकते हो। नाउ सिम्टम्स के बारे में सीखें कि इसके सिम्टम्स क्या रहेंगे, किसे पता चलेगा कि ये जो बीमारी है, heel pain है, वो प्रॉपर इस वजह से ही होता है। तो यहाँ पे है bony growth on the heel, यानी कि यहाँ पे हील का ये जो एरिया है वहाँ पे बोन्स है उसका ओवरग्रोथ हो जाना, डिसकलरेशन यानी कि उसका कलर चेंज हो जाना, वहाँ पे जब भी आपको पेन होगा तो वहाँ पे एरिया का रेडनेस आ सकती है, आपको सूजन आ सकती है, देन स्टिफनेस रहती है, मसल टाइट हो जाते हैं, स्वेलिंग, टेंडरनेस, और आप जब भी खड़े होते हैं या फिर बैठते हैं तो उस दरमियान आपको आ, आपकी जो हील्स है, एड़ी है, वहाँ पे पेन आ सकता है। तो ये जो सारे सिम्टम्स हैं वो आपको इंडिकेट करते हैं कि आपको heel pain हो सकता है। नाउ वीडियो के बीच में मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अगेन आपको इसी तरीके से बीमारी है तो उस बीमारी के हल के लिए आप मुझे इस व्हाट्सएप नंबर के थ्रू कांटेक्ट करें, जिससे कि आपको पूरी मेडिसिन की जानकारी मिलेगी। और भी आ, यहाँ पे है कि हमारा एक कोर्स है ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी का, तो अगर आपको एनाटॉमी स्टडी करना अच्छा लगता है तो आप हमारा कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हो। नाउ अब हम हमारे टॉपिक पे वापस से आते हैं कि हील पेन का डायग्नोसिस क्या है। अगर किसी को एड़ी में दर्द है तो उसका डायग्नोसिस कैसे होगा? सबसे पहले फिजिकल एग्जामिनेशन होगा कि जहाँ पे पेन हुआ है वहाँ पे ये जो हेल्थ केयर प्रोवाइडर है वो चेक करते हैं कि आपको पेन किस पॉइंट पे है। उसके बाद एक्सरे करवाते हैं तो एक्सरे के थ्रू पता चल सकता है कि आपको किस वजह से हील पेन हुआ है, आपको कहीं फ्रैक्चर है या फिर नॉर्मल सी मोच आ गई है। तो ये जो सारे डायग्नोसिस हैं वो हो सकते हैं। अब ट्रीटमेंट ऑप्शन के बारे में सीखें कि इसका इलाज कैसे हो सकता है। तो इसका इलाज प्रॉपर रेस्ट लेना होता है आपको दो से चार हफ्ते का, जिससे कि आपके पैर को प्रॉपर आराम मिले और आपको जो पेन है वो दूर हो सके। उसके बाद आइस कंप्रेशन यानी कि cold compress using ice packs आप ले सकते हैं। फिजियोथेरापी, आपकी हील में मसाज कर सकते हैं विथ मसाज ऑयल, और एंटी इन्फ्लेमेटरी यानी कि अगर किसी को सूजन है वहाँ पे इन्फ्लेमेशन हुआ है तो उसके लिए मेडिसिन भी ले सकते हो। उसके बाद एथलेटिक टैपिंग। तो ये जो सारी ट्रीटमेंट है वो हील पेन के लिए है। तो चलिए अब हम वन बाय वन स्टार्ट करते हैं हमारी सबसे five best medicine heel pain के लिए। अगर आपको भी हील पेन है तो आपको सबसे बेस्ट हील पेन के लिए मेडिसिन यहाँ पे मिलेगी। तो सबसे पहले यहाँ पे है एसिक्लोफेनाक पी। तो पी फॉर पैरासीटामोल, तो एसिक्लोफेनाक एंड पैरासीटामोल की कॉम्बिनेशन मेडिसिन आती है। तो इसका डोज रहता है वन और टू टैबलेट पर डे का। उसके बाद जो है वो ब्रूफेन, ब्रूफेन में 400 अवेलेबल है और इसकी दूसरी भी वैरायटी है जैसे कि 200, 600। तो इसका जो टोटल डोज रहता है वो 400 से लेके 800 mg per day का, यानी कि आपको दिन में तीन बार मिनिमम डोज से स्टार्ट करके लेना होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारी ये जो प्रिंटेड बुक है, अगर इसके लिए आप मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं या फिर आपको भी यही बुक चाहिए तो आ, हमारी जो ऐप है वहाँ से आप एक्सेस कर सकते हो। अब हम सीखें कि जो थर्ड नंबर पे सबसे बेस्ट मेडिसिन है वो ये है कि कीटोरोल डीटी।
तो इसका जो डोज रहता है वो 10 से 20 M G oral every six hour, यानी कि दिन में तीन से चार बार आप ये टेबलेट ले सकते हैं। उसके बाद मैक्वेस्टिन, तो मैक्वेस्टिन आपके मोशन को इम्प्रूव करेगी, फ्लेक्सिबिलिटी इम्प्रूव करेगी, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका मोस्ट इंडिकेशन दिया हुआ है। तो इसका भी डोज आपको एक से दो टेबलेट पर डे का रहता है। देन नेप्रोक्सिन, तो नेप्रोक्सिन भी आ, ये जो मेडिसिन है उसका भी सेम डोज रहेगा, वन टेबलेट पर डे का। नाउ अगर आपको ये जो सारी मेडिसिन है वो ले रहे हैं, उसमें से कोई भी एक ही ऑप्शन लेना है, तो उसके साथ साथ आपको हील पेन रिलीफ के लिए सिलिकॉन जेल हील सॉक्स आते हैं, ये ऑनलाइन अवेलेबल है, तो ये आप ले सकते हैं, जिससे कि आपको पेन रिलीफ हो सकता है। अब हम कैल्शियम की बात करें तो कैल्शियम जो रहता है वो ये है कि कैल्शियम विथ विटामिन सप्लीमेंट। तो विटामिन में विटामिन डी थ्री की टैबलेट्स आती है, तो इसका जो डोज है वो वन टेबलेट पर डे का रहेगा। और विटामिन बी की बात करें तो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स और बी ट्वेल्व के कॉम्बिनेशन में न्यूरोबियन फोर्ट आती है, तो न्यूरोबियन फोर्ट जो है उसका भी सेम डोज रहेगा वन टेबलेट पर डे का। तो ये जो सारी मेडिसिन है, ये मेडिसिन से आपकी हेल्थ इंप्रूव हो सकती है, आपका हील पेन, एड़ी का जो दर्द है वो रिमूव हो सकता है। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो आपको ये वीडियो भी अच्छा लगेगा। ऐसे ही डिजीज़ के बारे में आपको सीखना है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं या फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट ड्रॉप करके भी मुझे बता सकते हैं कि आपकी कौन से डिजीज़ के बारे में सीखना है। Thank you for watching my video.